आप सभी मेरे दोस्तों को जय श्री कृष्णा। दोस्तों आप लोग कैसे हैं? गेस करते हैं कि आप लोग कुशल मंगल होंगे। आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कायदा एंड पलटा किसे कहते हैं। दोस्तों आप लोग कायदा पलटा सीखते रहते हैं, जो कि आप लोग देखते होंगे कि मैं अलग-अलग घराने का कायदा पलटा बताता रहता हूँ, जैसे दिल्ली, अजरारा, लखनऊ, फर्रुखाबाद, बनारस, पंजाब, ये छह घराने हैं। और इन छह घराने में से अधिकतर मैं दिल्ली, बनारस घराना, पंजाब घराना, इन सब का कायदा और पलटा मैं आप लोगों को बताता रहता हूँ। लेकिन आप लोगों को भी अंदर ये प्रश्न आया होगा कि कायदा किसे कहते हैं, ठीक है। आप लोगों के पास भी ये प्रश्न आया होगा कि कायदा किसे कहते हैं। तो मैं आप लोगों को कायदा और पलटा बताने वाला हूँ कि किसे कहते हैं, होता कैसा है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहेंगे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग ये जानते हैं कि कायदा किसे कहते हैं, कायदे का निर्माण कैसे हुआ, ठीक है। दोस्तों कायदा, कायदा जो है ये फारसी भाषा के कैद शब्द से कायदे शब्द की उत्पत्ति हुई। किससे हुई है? फारसी भाषा के कैद शब्द से कायदे शब्द की उत्पत्ति हुई है, जिसका मतलब होता है, यानी जिसका अर्थ होता है प्रतिबंध या पाबंदी लगाना। यानी कायदे का अर्थ होता है प्रतिबंध या पाबंदी लगाना। जैसे हम लोग कैदी को देखते हैं जो जेल में बंद रहते हैं, तो वो, वो उसमें क्या है, वो पाबंदी लगा हुआ है, वो जेल के अंदर बंद है। तो इसी प्रकार से इसमें भी कायदे का मतलब होता है प्रतिबंध या पाबंदी लगाना, ठीक है। अब ये जो कायदा है ये तबले के एक अत्यंत प्रचलित शब्द है। कायदा जो है ये तबले के एक अत्यंत प्रचलित शब्द है और विद्यार्थी को सर्वप्रथम यदि tabla वादन की शिक्षा दी जाती है तो सबसे पहले कायदा ही बताया जाता है, पलटा ही बताया जाता है, ठीक है। सर्वप्रथम कायदा और पलटा से ही tabla वादन की शिक्षा दी जाती है, ठीक है। कई बार क्या करते हैं, बहुत सारे टीचर ऐसे भी होते हैं जो कि कायदा और पलटा ना बता करके डायरेक्टली रूप में क्या करते हैं कि दादरा, रूपक, कहरवा, झपताल ये बताना शुरू कर देते हैं। ये गलत है। ये इसलिए गलत है कि हमें धाधा तेटे धाधा तूना नहीं आया बजाने, तो हम लोग धागे न तिनक दिन कैसे बजाएंगे। चलिए मान लिए कि गुरुजी बता दिए धागे न तिनक दिन ऐसे बजेगा, यदि हमारे पास और भी कोई बोल आ जाए तो उसे हम कैसे बजाएंगे। ये मेन तरीका है। कायदा और पलटा से ये अनुभव होता है कि आपके पास जो भी बोल आएंगे वो आप सहज से बजा सकते हैं। और ये सहज से कब बजाएंगे? जब आप कायदे पलटे का रियाज करेंगे। तो आप जानते हैं कि कायदे में सर्वप्रथम कायदे से ही tabla वादन की शिक्षा दी जाती है स्टूडेंट को। यदि जो फर्स्ट बार tabla सीख सीखना चाहते हैं या सीखते हैं तो उन्हें सबसे पहले कायदे से tabla वादन की शिक्षा दी जाती है। इससे क्या होता है, सोलो करने का, संगत करने का क्षमता उनके अंदर आता है, ठीक है। और दोस्तों, कायदे की रचना में ताल के ताली खाली को ध्यान में रखा जाता है, ठीक है। और कायदा सिर्फ तबलों के तालों में ही होता है। आप सोचते होंगे कि और भी कोई इंस्ट्रूमेंट में होता होगा, जैसे हमारे भारत में कुल चार वाद्य हैं। कौन से? तत्ववाद, घनवाद, अवनद्धवाद, सुशिरवाद, ठीक है। तत्ववाद जो तार से बंधा हुआ वाद्य है, घनवाद जो आप घंटा देखते होंगे, मजीरा देखते होंगे, है ना। अवनद्धवाद जो कि आपके सामने में जो चमड़े से मढ़ा हुआ हो, जिनका मुंह चमड़े से मढ़ा हुआ हो, ये अवनद्धवाद हो गया। उसके बाद आप देखते होंगे सुशिरवाद। सुशिरवाद किसे कहते हैं? तो जो हवा के द्वारा बजता हो, जैसे मुरली, हारमोनियम, ठीक है, शहनाई, ये सब सुशिरवाद है जो हवा के द्वारा बजाया जाता है, ठीक है। तो कायदा जो है सिर्फ तबलों के तालों में ही होता है, विशेषतः उन तालों में होता है जिसमें सोलो स्वतंत्र वादन किया जाता है, जैसे teentaal, एक ताल, झप ताल, रूपक ताल। इस सब का अपना एक क्षेत्र है। इसमें क्या क्या बजाया जाता है? इसमें पेशकार, कायदा, रेला, परन, टुकड़ा इत्यादि ये सब बजाए जाते हैं। तो ये स्वतंत्र वादन के अंतर्गत आता है। ये स्वतंत्र वादन क्योंकि इनका अपना क्षेत्र है तो इन तालों में स्वतंत्र वादन होता है, ठीक है। तो कायदे की रचना एक ऐसे बोलों से की जाती है जिसका विस्तार भी किया जा सके। ठीक है, कायदे की रचना रचना में ताल की ताली खाली तथा उसका स्वरूप स्पष्ट रूप से मालूम होना चाहिए। और कायदा प्रायः दो आवर्तनों में बटा हुआ होता है, पहला भाग भारी तथा दूसरा भाग खाली। जैसा कि मैं आप लोगों को बताता रहता हूँ कि ये देखिए, ये आपका खाली वाले भाग है, ये भारी भाग। जैसे मैं आप लोगों को आ, कायदा बताया हूँ जिनके बोल हैं धा धा ते टे धा धा तू ना ता ता ते टे धा धा धी ना। ये आपका कायदा है। ठीक है, तो इसमें आपके भरी भाग कौन हो गया? धा धा ते टे धा धा तू ना, ये आपका हो गया भारी भाग। खाली वाला भाग ता ता ते टे धा धा धी ना, ये हो गया आपका खाली वाला भाग। ठीक है, तो ये केवल कितने सोलह मात्रा में हो गए। तो ये देख लीजिए कि एक भरी भाग है, एक खाली वाला भाग है। ठीक है, तो प्रत्येक जो कायदे होते हैं सब में दो विभाग होते हैं, एक भरी भाग एक खाली वाले भाग। ठीक है, और आप तो समझ गए कि कायदा किसे कहते हैं। यदि आपसे भी कोई पूछ देंगे तो आप भी बता सकते हैं, है ना। कायदा तबले का एक अत्यंत प्रचलित शब्द है। आप नॉर्मली भाषा में इस प्रकार से जवाब दे सकते हैं, कायदा तबले का एक अत्यंत प्रचलित शब्द है। और कायदा बजाने से हाथ कायदे से हो जाता है, सोलो तथा संगत करने की क्षमता आ जाती है। कायदे की रचना एक ऐसे बोलों से की जाती है जिसका विस्तार किया जा सके। ठीक है, और कायदे की रचना में ताल के ताली खाली तथा उसका स्वरूप स्पष्ट रूप से मालूम होना चाहिए। और कायदे कायदा तबले के तालों में ही होता है, विशेषतः उन तालों में होता है जिसमें सोलो स्वतंत्र वादन किया जा सके, जैसे एक ताल, रूपक ताल, झपताल इत्यादि। बस इस प्रकार से जवाब देना है नॉर्मली रूप में। और यदि इसमें विस्तार में देना है तो आप विस्तार में दे सकते हैं, जैसे मैं अभी आपको बताया। ठीक है, अब आप कायदा एक देखिए, कायदे के बोल हैं धा धा तीर कीट धा धा तू ना ता ता तीर कीट धा धा धी ना। देखिए कैसे बजाएंगे, धा धा तीर कीट धा धा तू ना ता ता तीर कीट धा धा धी ना। ठीक है, या आप ऐसे भी बजा सकते हैं धा।
आप ऐसे भी बजा सकते हैं, ठीक है। धा धा तीरा कीट धा धा तू ना ता ता तीरा कीट धा धा धी ना, ठीक है। तो ये हो गया आपका कायदा। अब पलटा किसे कहते हैं? तो पलटा जैसे कि शब्द से पता चल रहा है कि किसी वस्तु को उलटने पलटने को पलटा कहते हैं। पलटा यानी कि पलटा जैसे हम लोगों को प्रतीत हुआ है, ठीक है। अनुभव कीजिए कि पलटा किसे कहते हैं, तो किसी वस्तु को उलटने पलटने को पलटा कहते हैं। परंतु दोस्तों ये तो हम जान गए कि पलटा किसे कहते हैं। एक अपने भा अपने भावना से, मतलब जो आपके अंदर, जो अभी आपके अंदर जो आ, प्रश्न उठा होगा पलटा किसे कहते हैं, और जो आपके अंदर क्वेश्चन आया होगा कि पलटा उलटने पलटने को, किसी वस्तु को उलटने पलटने को पलटा कहते हैं, ठीक है। परंतु तबले के कायदे में आए हुए बोलों को विभिन्न प्रकार से उलट पलट करके जो बजाने की प्रक्रिया है उसे पलटा कहते हैं। दोस्तों आपको इस प्रकार से जवाब देना है, ना कि ऐसे जवाब देना है कि किसी वस्तु को उलटने पलटने को पलटा कहते हैं, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। किसी वस्तु को उलटने पलटने को पलटा कहते हैं, ये गलत हो गया। यहाँ आपको ये जवाब देना है पलटा किसे कहते हैं, तो तबले के कायदे में आए हुए बोलों को विभिन्न प्रकार से उलट पलट करके जो बजाने की प्रक्रिया है उसे पलटा कहते हैं, ठीक है। उसे क्या कहते हैं? पलटा कहते हैं। इसे, इसको कायदे के विस्तार भी कहते हैं हम, यानी कि इसे कायदे के विस्तार भी कहते हैं पलटा को। जैसा कि मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कायदे का कायदे का निर्माण एक ऐसे बोलों से किया जाता है जिसका विस्तार किया जा सके, और यही है विस्तार, यानी कि इसे आप पलटा कहिए या इसे कायदे का एक विस्तार कहिए, ठीक है। और दोस्तों पलटा करने में ताल के ताली खाली ये सब स्पष्ट रूप से मालूम होना, जैसे कायदे में, मतलब सेम कायदे का ही ये पलटा है तो सेम पैटर्न मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। पलटा करने में ताल और कायदे दोनों को दोनों का स्वरूप को, दोनों के स्वरूप ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना है, यानी कि ध्यान में रखते हुए, ध्यान में रखना पड़ता है, ठीक है। और ये यदि हम ध्यान में नहीं रखेंगे तो गलत हो जाएगा। जैसे मैं आप लोगों को अभी तुरंत बताया कि कायदा बजाने में ताल के स्वरूप और यानी पलटा करने में ताल के स्वरूप और कायदे के मिजाज को ध्यान में रखा जाता है, यानी कि उनके जो ताली खाली हैं वो ध्यान में रखा रखा जाता है, ठीक है। जैसे कायदे की रचना में ताल के ताली खाली तथा उसका स्वरूप स्पष्ट रूप से मालूम होना चाहिए, सेम पैटर्न है, ठीक है। और कायदे के समान पलटे में भी दो विभाग होते हैं, पहला भाग भारी तथा दूसरा भाग खाली, जो कि मैं आप लोगों को कायदे में बताया था। और पलटे में भी सेम, यानी कि सेम सेम आपको पैटर्न मिलेगा, ठीक। सिर्फ इसका क्या है, पलटा किसे कहते हैं, तो पलटा तबले के कायदे में आए हुए बोलों को विभिन्न प्रकार से उलट पलट करके बजाने की प्रक्रिया को पलटा कहते हैं, ठीक है। तो गेस करते हैं कि आप समझ गए होंगे। और पलटा के पहला यानी पलटे के पहले भाग को बजाने के बाद कायदे की पहली पंक्ति दोहराई जाती है। पलटा के पहला भाग बजाने के बाद कायदे का जो पहली पंक्ति उसे दोहराया जाता है, ठीक है। तो गेस करते हैं, इसे कायदे का टेक भी कहते हैं, आप सुने भी होंगे, मैं आप लोगों को वीडियो में बताता रहता हूँ, जिसे कायदे का टेक भी कहते हैं। तो गेस करते हैं कि आप समझ गए होंगे। नॉर्मली रूप से यदि आपसे पूछे तो आप सिर्फ को सिर्फ आपको इतना जवाब देना है, पलटा किसे कहते हैं, तो पलटा कहते हैं तबले के कायदे में आए हुए बोलों को विभिन्न प्रकार से उलट पलट करके जो बजाने की प्रक्रिया है उसे पलटा कहते हैं नॉर्मली भाषा में, ठीक है। तो मैं आपको विस्तार में बता दिया और नॉर्मली भी बता दिया। अब देखिए पलटा किसे कहते हैं, पलटा बजा करके आप लोगों को सुनाता हूँ। देखिए जैसे आप कायदा बजाएं तो कायदा बजाएं तो कायदा का पलटा होगा धा धा त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा तिन्ना ता ता त्रिकिट ता ता त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा दिन्ना ता ता त्रिकिट ता ता त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा दिन्ना धा धा त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा ता ता त्रिकिट ता ता त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा दिन्ना धा धा त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा ता ता त्रिकिट ता ता त्रिकिट धा धा त्रिकिट धा धा दिन्ना। तो गेस करते हैं कि आप समझ गए होंगे। इसी के साथ आप सभी को जय हिंद। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो लोग भी इसे बजाना सीखें।